Hi guys, welcome back to my channel Prachi's diary. I hope आप सब अच्छे होंगे। और मैंने यहाँ पे बनाई है विंटर स्पेशल गर्मा गर्म पाव भाजी। तो ये बन आपको जितनी जो है देखने में लग रही है इतनी अच्छी सी, और ये बनी भी जो है उतनी अच्छी थी। तो बस इसका जो है प्रोसेस बहुत ही इजी है। तो मैं जो है यहाँ पे इसके बनाने के लिए जो जो सब्जियाँ यूज होती हैं तो मैंने यहाँ पे जो है रख दी हैं ये दो आलू और ये जो है तीन आप ले लो गाजर। तो ये आपकी जो है तीन चार लोगों के लिए बन जाएगी। तो यहाँ पे मैंने ये तीन गाजर ली हैं और ये दो आलू और एक ये चुकंदर, ये इतना बड़ा है बस, बट जो है मैं इसका जो है ए, मतलब इसका चौथाई जो है हिस्सा डालूँगी, क्योंकि चुकंदर सिर्फ हमें जो है कलर के लिए यूज करना है, बहुत ज़्यादा नहीं यूज करना है। और एक शिमला मिर्च ले लो, और ये जो है बंदा इतना बड़ा है तो इसका भी जो है बस मैं जो है चौथाई जो है हिस्सा डालूँगी, क्योंकि इतना तो बहुत ज़्यादा है। तो और शिमला मिर्च बहुत ज़्यादा भी नहीं यूज़ करना, क्योंकि फिर गाजर आप यूज़ कर दोगे तो एकदम मीठी हो जाएगी, और बहुत ज़्यादा शिमला मिर्च डाल देंगे तो उसका जो है फिर टेस्ट आ जाता है शिमला मिर्च का। तो बस एक जो है शिमला मिर्च काफ़ी है तीन चार लोगों के लिए, तीन लोगों के लिए तो अच्छे से बनकर तैयार हो जाएगी। और बस मैंने यहाँ पे जो है गाजर को अच्छी तरह छील लिया है। तो ये थी तीन गाजर और ये दो आलू, बस इनको भी जो है बड़े-बड़े पीस में कट कर लिया है। और ये चुकंदर का बस जस्ट है जो है ए, मतलब इसका फोर्थ पार्ट, क्योंकि ये सिर्फ कलर के लिए यूज करेंगे। और शिमला मिर्च का जो अंदर के बीज वगैरह होते हैं उसको जो है अच्छे से क्लीन कर लो। और ये बस ए, बंद गोभी है जो, इसको भी बस बड़े-बड़े टुकड़े में कट करके डाल लेंगे। और फिर इसके बाद यहाँ पे आप कोई भी ले लो बर्तन, तो मैंने यहाँ पे ले लिया है प्रेशर कुकर और ये सारी सब्जियाँ इस पे डाल दी हैं। तो ये मैंने जो है सारी सब्जी ये मेरी जो है धुली थी पहले से ही। तो बस इसके बाद में इसको रख देंगे जो है गैस में। और यहाँ पे जो है ये जो टमाटर वगैरह है, और यहाँ पे अभी जाएगी मटर। तो ये मटर करीब ले लो आप ढाई सौ ग्राम के करीब। और बस इसको मैंने जो है रख दिया है। यहाँ पे डाल दिया है एक चम्मच नमक और ये तीन सौ एम एल के करीब आप ले लो पानी। और बस इसमें जो है एक सीटी या दो सीटी आप लगा दो तो ये सब्जी हैं आराम से जो है पक जाएंगी। और बस ये सब्जी हमारी जो है पक्के हो गई हैं तैयार। और इसको जो है बस तुरंत मैंने यहाँ पे लिया है मैशर, तो इसको आप मैश कर दो तो ये गरम-गरम ना एकदम अच्छे से मैश हो जाती हैं। नहीं तो अगर थोड़ी देर अगर ठंड के लिए छोड़ दोगे तो फिर वही चीज़ थोड़ा सा ज़्यादा टाइम ले ली ले लेती है। तो अभी मैंने एकदम गरम-गरम थी तो मैंने इसको अच्छे से जो है मैश कर दिया। और अब मैंने यहाँ पे लिए हैं ये तीन टमाटर। तो ये मैंने लिए हैं थोड़ा सा ये देसी टमाटर, क्योंकि इनमें होता है थोड़ा-थोड़ा खट्टापन। और इसके साथ में यहाँ पे मैंने दो प्याज रख लिए हैं कट करने के लिए। और ये मिर्च, मिर्च तो आप जब ये प्याज में जब फ्राई करोगे ना तब जो है उसके साथ में डाल देंगे। तो एक प्याज मैंने रखी है पाव भाजी में, बाद में डालेंगे। और एक प्याज जो है मैंने कट करी है फ्राई करने के लिए।
अगर आपको ज़्यादा प्याज पसंद है तो आप दो प्याज जो है डाल दो, अच्छी लगती है इसमें पाव भाजी में। और बस इनको जो है बारीक बारीक कट कर लो। और यहाँ पे मैं जो है डाल दूँगी एक हरी मिर्च, तो उससे जो है थोड़ा सा जो तीखा है तो तीखापन आ जाएगा। और बस इस तरीके से ये हमारी जो है कट के तैयार हो जाएगी ये प्याज। और बस फिर यहाँ पे मैंने ली है एक कढ़ाई और उसमें आप जो है डाल दो कोई सा जो ऑयल, मतलब ये रिफाइंड ऑयल या ऑलिव ऑयल जो भी लो, क्योंकि सरसों का ऑयल से थोड़ी जो है महक ना आ जाए तो मैंने यहाँ पे लिया था ऑलिव ऑयल। और या तो फिर आप सीधे जो है बटर भी ले सकते हो। तो बस मैंने यहाँ पे जो है डाल दिया था ऑयल और उसमें जो छोटी छोटी कट करी थी प्याज और ये जो है एक कटी हुई मिर्ची यहाँ पे डाल दी। तो ये बस थोड़ा थोड़ा सा फ्राई होगी। और फिर इसके बाद में मैंने डाला है ये बटर का आ, बटर का जो है पीस डाल दो, या तो अगर आपको पूरी फ्राई करनी है तो आप पूरी पहले से ही जो है बटर ले लो। और इसके बाद में बस मैंने यहाँ पे थोड़े थोड़े से ये घर के मसाले यूज करे हैं, थोड़ी सी जो है हल्दी और थोड़ी सी धनिया और ये लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला, बहुत थोड़ा थोड़ा, क्योंकि बाद में अभी हम लोग डालेंगे पाव भाजी मसाला। और इसके बाद में मैंने जो यहाँ पे टमाटर की ग्रेवी बनाई थी वो डाल दिया है और इसको जो है पकने दो। जब ये टमाटर जो है थोड़े थोड़े फ्राई हो जाएंगे फिर उसके बाद में हम लोग जो है ऐड करेंगे यहाँ पर सब्जी। तो बस ये जो है टमाटर ऑलमोस्ट पकने वाले हैं, मतलब अच्छे से जो है फ्राई हो गए हैं। और इसके बाद में मैं यहाँ पे जो है ऐड किया ये एक चम्मच पाव भाजी मसाला। और इसके बाद में जो मिक्स करी थी सब्जी पूरी अच्छी तरह से, इसके बाद में वो डाल देंगे क्योंकि मसाला अच्छे से यहाँ पे पक गया है। तो ये जो हम लोगों ने चुकंदर डाला था उसकी वजह से ये देखो इसमें कितना रेड कलर आया है, तो चुकंदर से इसका कलर बहुत अच्छा आता है। और इसके बाद में अभी यहाँ पे पानी पड़ेगा क्योंकि ये सब्ज़ी अभी जो है बहुत ज़्यादा थिक है, तो इसमें अभी पका लें इसको कम से कम चार पाँच मिनट। और फिर इसके बाद में यहाँ पे कम से कम ढाई तीन सौ एम एल के करीब यहाँ पे ऐड कर दो पानी, क्योंकि ये सब्ज़ी अभी पकेगी ना तो फिर और ज़्यादा जो है गाढ़ी होती जाएगी। तो बस इसके बाद में यहाँ पे ऐड कर दो पानी और फिर इसको जो है एकदम धीमे धीमे आराम से पकने दो, नहीं तो फिर ये अच्छे से पक नहीं पाएगी। और फिर उसके बाद में मैंने यहाँ पे ऐड किया था थोड़ा सा नमक और फिर बाद में मैंने जो है एक चम्मच के करीब और ऐड किया है पाव भाजी मसाला। और इसके बाद में आप यहाँ पे और डाल दो जो है बटर, तो ये अच्छे से जो है इसकी जो है पक के तैयार होगी और जो है स्मेल भी जो है बड़ी अच्छी आएगी सोंधी सी। और यहाँ पे मैंने जो है खट्टेपन के लिए यूज किया है आधा नींबू। तो अब ये जो है एकदम परफेक्ट बनकर तैयार हो जाएगी पाव भाजी। तो ये बस अच्छे से जो है पकने लगी है और इसकी जो है जो कंसिस्टेंसी है वो भी एकदम अच्छी है, ना ज़्यादा गाढ़ी है और ना ज़्यादा पतली है। तो बस ये हमारी बनके तैयार हो गई भाजी। अब इसके बाद में काम है बस पाव को जो है सेकने का। तो ये मेरे पास है अभी पाव।
और इसको मैं जो है दो पार्ट में डिवाइड करूँगी और आप ले लो तवा और उसमें डालो जो है थोड़ी सी बटर और उसके ऊपर मैं जो है डालूँगी थोड़ा सा पाव भाजी मसाला। तो वो इससे जो है ब्रेड बहुत अच्छी जो है लगती है इसके पाव भाजी में खाने में। तो ये आप बटर के साथ में थोड़ा सा जो पाव भाजी मसाला होता है वो ऐड कर दो और बस इस तरीके से लगा के आप जो है पाव को अच्छे से सेक लो। तो ये पाव बड़ी जो है टेस्टी लगती हैं, आप ज़रूर ट्राई करके देखना। और बस अब ये जो है सिक गई हैं हमारी पाव, तो हमारी जो है रेडी हो गई है पाव भाजी। और इसके बाद में जो है मैंने लगाई है ये प्लेट, तो इसमें सबसे पहले डालेंगे भाजी। तो ये देखो इसका जो है कलर कितना अच्छा आया है। और मैंने यहाँ पे बहुत ज़्यादा जो है ए, मतलब एक्स्ट्रा ना तो बटर यूज किया है ना ही जो है ऑयल यूज किया है। ऐसे मतलब यूज किया है कि वो थोड़ी सी हेल्दी भी हो और बहुत ज़्यादा ऑयली भी ना हो। और इसके ऊपर मैंने जो है डाल दी है हरी धनिया और थोड़ा सा बटर। और इसके बाद में मैंने जो है बारीक कट करी थी प्याज। और इसके ऊपर भी अगर आप डालना चाहो तो नींबू का रस डाल दो। और यहाँ पे मैंने जो है डाला है थोड़ा सा ये पाव भाजी मसाला, तो ये खाने में बड़ी अच्छी लगती है। और इसके बाद में ये हमारी जो है सिक गई हैं पाव, और तो बस ये हमारी जो है तैयार हो गई पाव भाजी। तो आप इस तरीके से ज़रूर ट्राई करके देखना, आपकी जो है एकदम मतलब अच्छी बन के तैयार होगी, ना तो ज़्यादा मीठी लगेगी और ना ही बहुत ज़्यादा जो है खट्टी लगेगी। तो ये जो मैंने जो है रेशियो डाला है इसका सब्जियों का, आप भी जो है इतना ही डालना, तो आपकी भी बिल्कुल सेम ऐसे ही बन के तैयार होगी। तो बस ये जो है देखने में इतनी जो है अच्छी लग रही थी और उतनी अच्छी जो है खाने में है और ये हेल्दी भी है, तो आप जो है ज़रूर से इसको ट्राई करना। तो बस ये था मेरा आज का वीडियो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो please like share and subscribe ज़रूर करना और कमेंट के थ्रू ज़रूर बताना कि आपने जो पाव भाजी बनाई थी वो आपकी कैसी बनकर तैयार हुई। तो बस फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.